मेनी मेनी कॉन्ग्रेचुलेशंस गाइस, जिन स्टूडेंट्स को पहले राउंड के अंदर ही कॉलेज एंड कोर्स अलॉट हो चुका है, लेकिन इतना ही इनफ नहीं है, अभी भी आप सभी को गाइस बहुत सारे स्टेप्स लेना बाकी है जिससे आपकी जो सीट आपको मिली है वो पक्की हो सके, वो आपके लिए फिक्स हो सके। अभी भी ऐसे कुछ स्टेप्स होने बाकी हैं कि अगर आपने वो टाइमली नहीं किए तो आपको जो सीट मिली है वो कैंसिल भी हो सकती है। नाउ यूट्यूब पे मुझे देखने को मिल रहा है कि यार ये जो अपग्रेड एंड फ्रीज का कॉन्सेप्ट है ना, इसको बहुत कॉम्प्लिकेटेड वे में एक्सप्लेन करने की कोशिश करी जा रही है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बिल्कुल ऐसी लेमन लैंग्वेज में समझाऊंगा कि आपको पूरा जो आपका आखिरी फेज ऑफ एडमिशन है दैट इज फेज थ्री, वो आराम से समझ आ जाए। तो मैंने पूरी इस वीडियो को बहुत ध्यानपूर्वक बनाया है, बहुत समय लेके बनाया है, तो पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। नाउ ऑल्सो आप सभी से एक रिक्वेस्ट रहेगी कि इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी इतनी सारी अपडेट्स आना बाकी है कि अगर आपने वो अपडेट्स मिस कर दी तो आपकी सीट कैंसिल हो सकती है, आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकता है। तो बहुत सारी ऐसी एंड की जो चीजें आएंगी उसके रिलेटेड मैं रिमाइंडर्स भी आपको प्रोवाइड करता रहूंगा। तो don't forget to subscribe to this channel. So यहां पे आता है गाइस हमारा सबसे पहला step and that is to accept the allocated seat. सबसे पहला काम ये नहीं होना चाहिए कि अपने रिश्तेदारों को कॉल करना स्टार्ट कर दिया, फ्रेंड्स को कॉल करना स्टार्ट कर दिया कि भाई मुझे ये पर्टिकुलर कॉलेज एंड कोर्स मिला है। इससे बेटर ये है कि आप सभी एक्सेप्ट एलोकेशन पर क्लिक कर दें और अपना सरदर्द दूर करें। नाउ यहाँ पे मैं आप सभी को एक छोटा सा एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूंगा। ये चीज मैंने अपने बहुत सारे क्लासमेट से डिस्कस किया। नाउ अगर आप सभी पहले ही दिन या कुछ घंटे के अंदर अपनी सीट को एक्सेप्ट कर देंगे तो आपका जो रोल नंबर होएगा ये बहुत ही शुरुआती रोल नंबर होएगा अपने कॉलेज के अंदर, लाइक रोल नंबर वन, टू, थ्री, फोर, टेन, ट्वेंटी ऐसा रोल नंबर बनेगा। नाउ मैंने क्या किया था, मैंने चौबीस घंटे बाद जाके एक्सेप्ट किया, दैट इज सत्रह तारीख को। तो मेरा रोल नंबर बना रोल नंबर सेवेंटी एट, इतना दूर बना। और जो बच्चे बिल्कुल एंड में जाके एक्सेप्ट करते हैं उनका रोल नंबर हंड्रेड्स में चला जाता है। तो बेटर यह है कि इतना देर तक का वेट मत करना कि आप अठारह तारीख को शाम चार बजे एक्सेप्ट कर रहे हो। बेटर है कि आज ही के आज जैसे ही आपको सीट एलोकेट हुई है एक्सेप्ट कर लीजिएगा, क्योंकि एक्सेप्ट के करने के बाद ही आपको अपग्रेड एंड फ्रीज का ऑप्शन मिलेगा। कई बच्चे ये सोचते हैं कि भैया एक्सेप्ट करना मैंडेटरी नहीं है, एक्सेप्ट करना मैंडेटरी है, मैंडेटरी है, और अगर आपने एक्सेप्ट नहीं किया तो आपकी सीट कैंसिल भी हो सकती है। तो एक्सेप्ट करने के बाद आपका सेकंड ऑप्शन आ जाएगा and that is about your document verification. Also guys, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को कॉलेज विद्या प्लेटफॉर्म के बारे में बताना चाहूंगा। अगर आप सभी का आगे चल के इंटरेस्ट है ऑनलाइन यूजी कोर्स परस्यू करने में तो सिंपली कॉलेज विद्या वेबसाइट पे आके अपने कोर्स को चूज करिए। इस तरीके से अपने जो इंपॉर्टेंट क्रेडेंशियल्स हैं उनको फिल इन करने के बाद आप जो कोर्स में अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए बेस्ट यूनिवर्सिटीज आप सभी को कॉलेज विद्या फाइंड आउट करके बता देगा। एंड अगर आप सभी को यूनिवर्सिटी के एक्सपर्ट साथ ही साथ कॉलेज विद्या के एक्सपर्ट से बात कर रहे हैं तो यहां पे क्लिक करके आप कॉन्टैक्ट सीवी एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं। अगर आपको यूनिवर्सिटीज के बीच में कंपैरिजन भी जानना है तो यहाँ पर कंपेयर नाउ पर क्लिक करके आपको बहुत सारे फैक्टर्स के बेसिस पर कंपैरिजन भी यूनिवर्सिटीज के बेसिस में मिल जाता है। लाइक उनकी फी, उनका अप्रूवल, उनमें प्लेसमेंट्स के बारे में पता चल जाएगा, आपको स्टूडेंट रेटिंग क्या दे रहे हैं यूनिवर्सिटीज को ये पता चलेगा, EMI फैसिलिटी अवेलेबल है या नहीं। फी ब्रेकअप पर जब आप क्लिक करेंगे तो फी का ब्रेकअप पता चलेगा, एलुमनाइज के रिव्यूज क्या है, प्लेसमेंट के लिए कौन सी कंपनीज आती हैं, एंड यहां पर आप सभी को ऑथेंटिक university की वेबसाइट का लिंक भी मिल जाएगा। सो COLLEGE VIDYA की वेबसाइट अभी के अभी जाके चेकआउट करिए, link is in my description box. And अगर आप सभी मेरे लिंक के थ्रू एडमिशन लेंगे तो 7000 वर्थ का करियर बूस्टर प्रोग्राम भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दिस गाइस, आप सभी को COLLEGE VIDYA की तरफ से अप टू 10,000 रुपीस की सब्सिडी भी प्रोवाइड कराई जाएगी। नाउ इसके बाद गाइस हमारा सेकंड स्टेप आ जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। जो कॉलेज आपको मिला है वो कॉलेज आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेगा। नाउ ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस है that is absolutely online, college आपको नहीं जाना पड़ेगा, ऑफलाइन, ऑनलाइन ही सारा काम होगा। नाउ जैसे ही आपकी सीट एलोकेट हो चुकी है, अभी ही कई स्टूडेंट्स के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट हो चुका होगा और इसकी लास्ट डेट है 20 तारीख शाम 5 बजे तक आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाएंगे और आपके जो कॉलेज के प्रिंसिपल हैं आपके डॉक्यूमेंट्स को अप्रूव भी कर देंगे। नाउ एक चीज यहां पे मैं बोलना चाहूंगा एंड दैट इज कि आपका जो सीसास पोर्टल है वहां पर आपको ये क्वेरीज का अब एक अलग टैब देखने को मिलेगा। मेरा आप सभी को रिकमेंडेशन है कि एक दिन में कम से कम 2 से 3 बार ये टैब को चेक करते रहना कि यार कॉलेज ने कहीं मुझे कोई क्वेरी तो सेंड नहीं करी। इस क्वेरी सेक्शन में क्या लिख के आएगा, लिख के आएगा कि यार ये जो कॉलेज आपको मिला है, कॉलेज की तरफ से बोला जा रहा है कि भाई आपने ये डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं किया है, इतने समय से पहले पहले मुझे ये अपना सही डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कर दो, अगर नहीं करोगे आपकी सीट कैंसिल। और फिर गाइस आप सभी को कुछ ऐसा लिख के आ जाएगा कि एप्लीकेशन स्टेटस रिजेक्टेड। क्यों rejected? Non fulfilment of subject mapping criteria या फिर कोई और इशू होगा तो वो यहां पे लिख के आ जाएगा। लेकिन अगर एप्लीकेशन रिजेक्ट हुआ तो इस तरीके से रीजन भी उसमें मेंशन्ड होएगा। बट मैं आप सभी को बोलूंगा कि ये क्वेरीज का सेक्शन टाइमली चेक करते रहना, यहीं पर ही कॉलेज आपको बोलता रहेगा कि भाई मुझे ये चीज इतने समय में भेज दो, अदरवाइज आपकी सीट कैंसिल हो जाएगी। इसके बाद आप सभी का थर्ड स्टेप आ जाएगा Fee Payment का। नाउ गाइस अगर आप सभी की कोई क्वेरी रेज नहीं होती तो इसके बाद एप्लीकेशन स्टेटस में जहां पर पहले क्या लिख के आया है रिजेक्टेड, वहीं पे लिख के आ जाएगा कि आपका जो एप्लीकेशन स्टेटस है that is now approved by principal, and उसके बगल में लिख के आ जाएगा Fee Payment आपको करना पड़ेगा। और Fee Payment करने के लिए इस पे क्लिक करना है और अपने पूरे कॉलेज के साल की फी, सेमेस्टर की फी नहीं, पूरे साल की जो कॉलेज की फी है वो आपको एक बार में पे करनी पड़ेगी। नाउ ज्यादातर 10 से 15 से 20 हजार तक की आपकी फीस होती है। कुछ ही ऐसे कोर्सेज हैं जिसकी फीस 25 से 35,000 तक जाती है। बट अगेन Fee Payment का भी एक पर्टिकुलर टाइमलाइन है, अगर आपने इसमें डिले कर दिया तो अगेन आपकी जो सीट है ये कैंसिल हो जाएगी। नाउ गाइज ये Fee Payment को लेके बहुत सारे स्टूडेंट्स का एक बड़ा डाउट ये रहता है कि भैया फर्स्ट राउंड में जो मुझे कॉलेज एलोकेट हुआ मैंने उसकी जो फीस है इसको पे कर दिया, लेकिन अगर मुझे सेकेंड राउंड में कोई दूसरा कॉलेज मिल गया तो क्या मुझे उसकी भी पूरी फी पे करनी पड़ेगी? इसका आंसर हाँ भी है और इसका आंसर ना भी है। क्या मैं बोलना चाहता हूं ये बताता हूं। अब जैसे कि गाइस आप सभी को जो पहला कॉलेज मिला था पहले राउंड में उसकी फी अगर सिक्सटीन थाउजेंड थी और उसके बाद जो आपको सेकेंड राउंड में कॉलेज अलोकेट हुआ उसकी फी अगर एटीन थाउजेंड है तो आपको simply guys two thousand rupees extra pay करने पड़ेंगे जो आपकी सेकंड कॉलेज की फी है। लेकिन अगर यहाँ पे एक दूसरा केस बनता है, दूसरा केस क्या बनता है कि भैया जो मुझे पहले राउंड में कॉलेज अलॉट हुआ उसकी फी थी सोलह हजार, लेकिन मुझे जो सेकेंड राउंड में कॉलेज मिला है उसकी फी है भैया फोर्टीन थाउजेंड। नाउ मैंने तो यहाँ पे दो हजार रुपए एक्स्ट्रा पे किए, तो आपको ये जो रिमेनिंग टू थाउजेंड रुपीज आपने एक्स्ट्रा पे कर दिए हैं ये आपको रिफंड हो जाएगा। भैया कहां पे रिफंड होएगा? तो ये गाइस आप सभी का रिफंड किया जाएगा उस पर्टिकुलर बैंक अकाउंट में जो आपने CSAS Phase 1 के अंदर अपने जिसकी डिटेल्स प्रोवाइड करी थी। तो बस सिंपली यही केस है Fee Payment का। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। एंड जैसे ही गाइस आप अपनी Fee Payment कर देंगे इसके बाद आप सभी को नजर आएगा UPGRADE एंड फ्रीज का ऑप्शन। अभी से कई बच्चे परेशान हो गए कि भैया मैंने एक्सेप्ट तो कर दिया, ये UPGRADE फ्रीज का ऑप्शन कब आएगा? ये आएगा गाइस जब आप सभी फी पे कर दोगे। तो इसीलिए मैं बोलूंगा घबराने की जरूरत नहीं, पहले पैसे दो university को, फिर आपको मिलेगा ये UPGRADE एंड फ्रीज का ऑप्शन। ना अगर आप सभी सेटिस्फाइड है अपने कॉलेज एंड कोर्स से, फी फ्रीज पर क्लिक कर देना। लेकिन अगर आप सेटिस्फाइड नहीं है और बेटर कॉलेज चाहिए और बेटर कोर्स चाहिए तो ये UPGRADE का एक ऑप्शन मिलेगा यार, सिंपली आप इस पे क्लिक कर देना। मैं आप सभी को रेकमेंड करूंगा कि मिनिमम थर्ड राउंड तक तो आप सभी को, अ, UPGRADE पर क्लिक करते रहना है। चांसेस रहते हैं कि पहले राउंड में जो कॉलेज मिला वो सेकेंड राउंड में UPGRADE नहीं होगा, लेकिन कई बच्चों को देखने को मिलता है कि सेकेंड राउंड के बजाय थर्ड राउंड में मेरा कॉलेज UPGRADE हुआ है। तो इसीलिए आप सभी को रिकमेंडेड है कि थर्ड राउंड तक UPGRADE कॉन्स्टेंटली करते रहिएगा। तो जब आप सभी UPGRADE पर क्लिक कर देंगे उसके बाद जाके एक लिस्ट निकल के आती है जिस लिस्ट का नाम है वेकेंट सीट्स का मैट्रिक्स, कि भैया अभी भी कितनी सीट्स खाली है राउंड वन के बाद दिल्ली university में। ऑल्दो ये इतना कोई रेलेवेंट डेटा नहीं होता, मैं रिकमेंड नहीं करता हूं स्टूडेंट्स को कि आपको ये डेटा चेकआउट करना चाहिए फ्रीज या UPGRADE करने के लिए। एंड मेरी बात मानना यार, अगेन दो साल से बता रहा हूं, तो बेटर है वेकेंट सीट को मत चेक करना, आप सभी सीधा UPGRADE पर क्लिक कर देना। बाकी जिनको सीट नहीं मिली है ऑब्वियसली वो लोग round two, round three and even spot round तक तो वेट करेंगे ही ना। इसके बाद जैसे ही आपकी वेकेंट सीट रिलीज हो जाएगी उसके बाद आपका राउंड टू डिक्लेयर कर दिया जाएगा। एंड राउंड टू में भी वही सेम प्रोसेस आपका रहेगा, सीट एक्सेप्ट करो, फिर उसके बाद आपका वेरिफिकेशन अप्रूवल होएगा जो नया कॉलेज आपको मिलेगा, फिर उसके बाद Fee Payment कर दो, दैट्स इट। तो आई होप गाइज इस वीडियो में आप सभी को बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा कि आपका ये जो step by step phase three है इसमें आगे क्या-क्या स्टेप्स आपके होने वाले हैं। सो, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the very best and please do not forget to subscribe to this channel. And अगर कोई भी डाउट अभी भी आपका बचा है जरूर कमेंट कर देना, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा।